Partnership, CA foundation level का पार्टनरशिप। अभी तक का पार्टनरशिप का मैंने बहुत सारा पूरा कवर कर दिया है। एडमिशन हो, रिटायरमेंट हो, डेथ हो, डिसोल्यूशन हो, सब मैंने कवर कर दिया है, playlist में है। और जिस ऑर्डर मैंने सॉल्व किया ना उसी ऑर्डर में आप प्रैक्टिस करना। सर किधर मिलेगा? मेरा playlist में आपको मिल जाएगा, सर्च करो। अब हम करने जा रहे हैं पार्टनरशिप में स्टार्टिंग का दो ये है ना, जिसका नाम है इंट्रोडक्शन टू पार्टनरशिप, इसमें बेसिक कंसेप्ट वगैरह पढ़ेंगे। ओके, तो इस वीडियो में आपको ना छः कंसेप्ट समझाऊंगा, उसके बाद हम प्रॉब्लम स्टार्ट करेंगे इससे संबंधित। ठीक है, तो let us start the basic concept. तो सुनो, आवाज़ आ रहा है ना बरोबर? यस सर, आवाज़ अच्छा है सर का। तो सबसे पहला पॉइंट नंबर वन, कुछ रूल्स वाइज समझो, ये याद रहेगा तो आप इस चैप्टर को कवर कर सकते हो। छोटे छोटे क्वेश्चन आएंगे इस चैप्टर संबंधित। सबसे पहला टॉपिक का नाम है इंट्रोडक्शन टू पार्टनरशिप अकाउंट। तो पहला रूल ये है कि अगर डीड, क्या बोलते हैं सर, डीड के बारे में, अगर डीड एब्सेंट है, एब्सेंट का मतलब क्या होता है, कभी कभी पार्टनरशिप बनाते हैं ना तो डीड बनाते ही नहीं है कुछ लोग, ओरल एग्रीमेंट करते हैं, डीड नहीं है। अगर डीड रहेगा तो जैसा डीड में बोला वैसा होगा, लेकिन अगर डीड नहीं बनाया पार्टनरशिप डीड, तो क्या-क्या बातें होंगी, ये पार्टनरशिप एक्ट में लिखा है। तो सुनो, rule in the absence of partnership deed, कभी भी अगर आप डीड नहीं बनाओगे तो क्या-क्या होगा सुनो पार्टनरशिप में। पहला, no partner has right to salary, किसी भी पार्टनर को सैलरी नहीं मिलेगा। ओके, क्यों, कितना भी काम कर लो आप, अगर डीड ही नहीं है तो आप सैलरी डिमांड नहीं कर सकते हो, समझे? मतलब अगर डीड, उसका उल्टा डीड है, डीड में लिखा है कि तुम्हें सैलरी दिया जाएगा तो आपको सैलरी मिलेगा, नहीं तो सैलरी नहीं मिलेगा। ओके, दूसरा बात, आपको कैपिटल के ऊपर भी इंटरेस्ट नहीं दिया जाएगा। लिखा है नो, दस नहीं लिखा है, no interest is allowed on capital. तो कैपिटल तो सब लोग लगाते हैं, जैसे तीन पार्टनर है ए बी सी, सबने लाख लाख रुपया लगाया तो कैपिटल पे आपको इंटरेस्ट नहीं मिलेगा अगर डीड में कुछ नहीं लिखा है। तो पहला, अगर डीड में कुछ नहीं लिखा है तो सैलरी नहीं मिलेगा, डीड में कुछ नहीं लिखा है तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल भी आपको नहीं मिलेगा। ठीक, नेक्स्ट सर, डीड अगर नहीं है, डीड है ही नहीं, चूहा नहीं खा गया, डीड है ही नहीं, डीड बनाया नहीं हमने, तो बहुत बड़ा पाप हो गया। आपको ड्राइंग के ऊपर भी इंटरेस्ट नहीं चार्ज किया जाएगा। तीन क्रॉस किया, ये तीन चीज़ आप याद रखना। फिर से बोलूँ क्या क्या नहीं मिलेगा, no interest, uh, no salary, no interest on capital और no interest on drawing will be charge. आपसे ड्राइंग के ऊपर इंटरेस्ट भी नहीं ले सकते अगर डीड नहीं है तो। अब क्या दो चीज़ आपको मिलेगा, क्या दो चीज़ आप क्लेम कर सकते हो? अगर आपने कैपिटल के अलावा एक्स्ट्रा पैसा दिया है फर्म को, जिसको बोलते हैं, जैसा मिस्टर राम है तो राम का कैपिटल तो है, राम ने एडिशनल पैसा दिया है, राम के पास पैसा था तो राम ने लोन दिया है फर्म को, तो राम्स लोन, ओके। तो अगर किसी पार्टनर ने लोन दिया, लोन फ़र्क होता है, लोन और कैपिटल में फ़र्क होता है, तो लोन अगर दिया है और डीड में कुछ नहीं लिखा है तो उसको ब्याज देंगे सिक्स परसेंट पर एनम। इसका उल्टा, अगर डीड में लिखा है कि राम को हम ब्याज देंगे बारह परसेंट तो बारह परसेंट है, क्योंकि डीड में लिखा है। लेकिन अगर यहाँ पर डिस्कस किया जा रहा है डीड ही नहीं है, सुने, डीड नहीं है तो आप साइलेंट मोड पे है, ओके, तो तभी भी कुछ तो आपको ब्याज देना पड़े, तो कितना ब्याज दोगे, सिक्स परसेंट। और अगर डीड साइलेंट है तो प्रॉफिट लॉस कैसे शेयर करेंगे, इक्वली शेयर करेंगे। दिखाई दे रहा है ग्रीन से हाईलाइट किया है, तो दो चीज़ आपको मिलेगा। अगर डीड, अगर डीड अगर नहीं बनाया है तो दो चीज़ आप क्लेम कर सकते हो। पहला interest on capital, interest on loan six percent मिलेगा, और, अ, डीड साइलेंट है, नहीं साइलेंट नहीं मतलब डीड बनाया नहीं है और कोई पार्टनर मांग रहा है थ्री इस टू वन का रेशियो में बांटेंगे, three is to two is to one, बोला ऐसा नहीं चलेगा। अगर डीड नहीं बना है तो जो भी पार्टनर है सब लोग प्रॉफिट लॉस इक्वली शेयर करेंगे, ठीक है, यस सर। अब आते हैं कुछ और बातें लिखा हुआ है in the absence of agreement. देखो क्या लिखा है, in the absence of agreement, अगर एग्रीमेंट नहीं है, interest on salary to partner will be paid only if there is a profit. एक शर्त और एक है, प्रॉफिट होगा तो ही ये देंगे। सुने ना, पता चला प्रॉफिट ही नहीं तो प्रॉफिट नहीं तो कहाँ से देंगे, तो इंटरेस्ट सैलरी कभी देंगे जब प्रॉफिट होगा, तो प्रॉफिट नहीं होगा तो वो भी नहीं मिलेगा, ठीक है। तो आप बस मोटा मोटा पांच बातें ध्यान देना। आगे बढ़ते सर इससे संबंधित कुछ क्वेश्चन देखते हैं। हाँ रुको दिखाता हूँ, आ जाओ। स्टडी मैट का क्वेश्चन दिखाई दे रहा है बेटा। अभी ये, ये ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आएगा, लेकिन नॉलेज के लिए आपको देख लेना है, ठीक है। चलो तो क्या क्या है सुनो। सबसे पहला क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। A and B commence business on partner in partnership on first Jan. बेटा कब स्टार्ट किया? फर्स्ट जैन 2022 को वो लोग ने स्टार्ट किया। चलो हाईलाइट करते जाता हूँ। फर्स्ट जैन 2022 को पार्टनरशिप स्टार्ट किया। नो एग्रीमेंट, देखो एक बात बोल दिया, वेलो से हाईलाइट करता हूँ, ये danger word, no partnership agreement, ना वो ओरल बनाया ना रिटर्न बनाया, एग्रीमेंट ही नहीं बनाया लोगों ने। अच्छा फिर क्या हुआ, ए ने कितना पैसा लगाया चालीस हज़ार, बी ने लगाया दस हज़ार। इन एडिशन ए ने एडवांस भी दिया, कभी दिया जुलाई को दिया, तारीख याद रखना सा-, ठाकुर साहब, ए ने एडवांस पैसा दिया है फर्स्ट जुलाई 2022 को दिया है, सुन रहे हो, कब दिया, जुलाई को दिया। A met with an accident on first April 2022, उसके पहले, and could not attend the partnership up to 30 June. 30 जून तक आ नहीं पाए क्योंकि एक्सीडेंट हो गया था, एक टंगड़ी कट हो गया। The profit for the year ended thirty first December, thirty first December year ending है, प्रॉफिट दिए fifty thousand six hundred. Dispute, झगड़ा हो गया, फाइटिंग हो गया, क्योंकि फॉर्म में ये सब होता है, जहाँ दो लोग होते हैं तो झगड़ा तो होगा। तो dispute arise between share in the profit. अभी दोनों में झगड़ा क्या, दोनों अपना अपना बोलना चालू किया। ए क्या बकता है मालूम है, ए बोलता है ए का कहना क्या है और बी का कहना क्या है अभी, क्योंकि डिस्प्यूट हुआ, झगड़ा हुआ, अब झगड़े में दोनों बोल रहे हैं। ए बोलता है मेरे को दस टका ब्याज चाहिए कैपिटल पे और लोन पे। तो बताओ मुझे कैपिटल पे इंटरेस्ट मिलेगा क्या? पहली बात तो देखो ऊपर बोला था नो पार्टनरशिप एग्रीमेंट, अभी मैंने रूल समझाया था अगर एग्रीमेंट नहीं बना है तो इंटरेस्ट कैपिटल नहीं मिलेगा, इंटरेस्ट कैपिटल नहीं मिलेगा, नहीं नहीं भाई नहीं नहीं, ये नहीं मिलेगा। सर लोन पे अभी मैंने बताया था अगर एग्रीमेंट नहीं बनाया तो लोन के ऊपर आप सिक्स परसेंट पर एनम पे करेंगे, आपका मांगने से नहीं होता, आप दस टका मांग रहे हो। और ए क्या बोलता है प्रॉफिट कैश शेयर करेंगे कैपिटल का रेशियो में। अब भी हमने पढ़ा था गरम गरम रूल नंबर वन, अगर एग्रीमेंट नहीं बना है तो प्रॉफिट कैश शेयर करेंगे इक्वल, इक्वल शेयर करेंगे, इक्वल। बोलो समझा। अब ए का तो मैटर क्लियर कर दिया क्योंकि हम जज साहब हैं। अब बी का पढ़ लेते। बी का कहना क्या है, प्रॉफिट इक्वली शेयर करेंगे, वो तो बराबर बोलता है, सही बोलता है छोटे। He will be allowed remuneration, नहीं बेटा रेमुनरेशन नहीं मिलेगा, क्यों? एग्रीमेंट नहीं बना है, बिकॉज ऑफ इल हेल्थ, कोई भी कारण दो। Interest on capital loan should be given at six percent, बेटा कैपिटल पे तो नहीं मिलता है, लोन पे मिलता है, लोन पे मिलेगा सिक्स परसेंट। आपको इनका झगड़ा सॉल्व करना, तो चलो नीचे आंसर आ जाओ। हमने अभी जो डिस्कस किया वो देखो यहाँ लिखा है, he will be allowed interest capital ten percent, he should be given A and B commerce business और पार्टनरशिप, नो है पार्टनरशिप एग्रीमेंट। इन्होंने कैपिटल लाया था, ए ने एडवांस दिया था, ही मेट एन एक्सीडेंट, वही ऊपर क्वेश्चन छाप रहा है। हम्म, ए को कितना देंगे? Ten percent per annum on capital, he should be given interest on capital, interest ten percent per annum on capital and loan. Loan पे तो सिक्स परसेंट देंगे, यहाँ क्यों लिख रहा है? एक claim he should be given interest ten percent per annum capital and loan, गलत, गलत भाई गलत, ऐसे कैसे होगा? मैंने इसका आंसर नहीं कॉपी किया, ये ऊपर क्वेश्चन ही वही बोला, थोड़ा होल्ड इट, इंसर्ट पिक, एक मिनट, हाँ मैं उसका आंसर आपको दिखा देता हूँ। मैं क्या हो गया, क्वेश्चन और आंसर दोनों, क्वेश्चन ही दो बार कॉपी हो गया मेरे से। वैसा रूल, रूल समझ गया ना बेटा आप लोग को, दिखा देता हूँ आपको आंसर। हम्म। हो गया, रुको। हम्म, अब दिख रहा है बेटा? हेलो, तो सुनो, अभी हमने जो आपको बताया था, हाँ ये देखो ऊपर डिस्कस किया मैंने, तो आ जाओ आंसर। आंसर कैसे लिखना है, since there is no written और ओरल एग्रीमेंट, रूल्स क्या होगा, पहले रूल समझा देना। कैपिटल पे इंटरेस्ट नहीं मिलेगा, लोन पे 6% मिलेगा, profit loss equally, no remuneration मिलेगा। तो देयरफॉर नाइदर, नाइदर नहीं, ना ए को मिलेगा ना बी को मिलेगा, बरोबर कैपिटल नहीं मिलेगा। लेकिन अगर, uh, 6% will be allowed to both A and B, ठीक है ना, इंटरेस्ट दिया जाएगा वो अगर लोन वगैरह दिया रहेगा तो, ठीक। और बाद में प्रॉफिट लॉस इक्वली बांटेंगे, बरोबर है। अच्छा ये बताओ इनका प्रॉफिट कितना दिया हुआ है, ये देखो प्रॉफिट 50,600 है, तो 50,600 है। और याद है ना वो लोन किसने दिया, दिखा दूँ लोन किसने दिया है इस दोनों में से, लोन तो केवल ए ने दिया है ना, तो ए को ब्याज देंगे 20,000 के ऊपर 6% जुलाई को दिया है, तो जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, 6 महीने का ब्याज देंगे बेटा। तो ये देखो 20,000 के ऊपर देखो 50,600 पूरा नहीं बांटेंगे इक्वली में, पहले लोन पे ब्याज देंगे ना, 20,000 के ऊपर 6% 6 मंथ का, तो 600 रुपया, तो बचा कितना प्रॉफिट 50,600, 50,600 को हम बांट देंगे इक्वली। बोलो समझा, रूल नंबर 1 समझा सबको? हेलो बेटा जी, रूल नंबर 1 याद रहेगा, फिर से रिकॉल कर दूं, what is our rule number 1। Rule number 1 यही बोलता है, हाँ हाँ, तो रूल नंबर वन क्या बोलता है? तीन बातें, नो नो नो, नो क्या salary, no interest on capital, no interest on drawing. और क्या मिलेगा? अगर आपने लोन दिया तो उसके ऊपर आपको सिक्स परसेंट ब्याज मिलेगा, और, अ, डीड नहीं बनाया तो प्रॉफिट लॉस इक्वली शेयर करेंगे। डन। अब आते हैं रूल नंबर टू। बेटा, अ, पार्टनरशिप में हम लोग एक अकाउंट बनाते हैं जिसका नाम है profit and loss appropriation account. Sir ये कब बनाते हैं, अच्छे से समझाओ ना, नहीं तो मैं आपका लेक्चर सुनेगा नहीं। देखो नॉर्मल बेटा ट्रेडिंग अकाउंट तो बनाते हैं ना, ट्रेडिंग अकाउंट तो बनाते हैं, इसके बाद प्रॉफिट एंड लॉस बनाते हैं, लेकिन पार्टनरशिप में प्रॉफिट एंड लॉस के बाद एक्स्ट्रा बनाते हैं profit and loss appropriation account. कौन सा अकाउंट सर? अप्रोप्रिएशन का मतलब A P P R O P R I A T I O N, A P P R O P R I A T I O N, appropriation account बोलते हैं। ट्रेडिंग अकाउंट में तो आपको जीपी मिलेगा, प्रॉफिट लॉस के अंदर नेट प्रॉफिट मिलेगा, ट्रेडिंग का आंसर प्रॉफिट लॉस में आएगा, प्रॉफिट लॉस का आंसर प्रॉफिट लॉस अप्रोप्रिएशन में आएगा। सर प्रॉफिट लॉस अप्रोप्रिएशन में हम क्या क्या लिखेंगे तो सुन लो, प्रॉफिट लॉस अप्रोप्रिएशन में हम क्या क्या लिखेंगे, सामने मैं बना के रखा हूँ आपके लिए, ईजी में समझाता हूँ। तो सबसे पहला प्रॉफिट लॉस का नेट प्रॉफिट आएगा, लिखा जाएगा by profit and loss account. अरे उसका क्रेडिट साइड में तो इसका डेबिट, सॉरी उसका डेबिट साइड में तो उसका क्रेडिट साइड में आएगा। अब, अब प्यार समझना, अगर फर्म अपना पार्टनर को इंटरेस्ट दे रही है तो फर्म का नुकसान है, तो डेबिट साइड में लिखा जाएगा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। तो इंटरेस्ट अगर देते हैं कैपिटल के ऊपर तो डेबिट साइड में आएगा, याद रहेगा। ऐसी फर्म अपना पार्टनर को सैलरी दे रहे तो ये भी फर्म का नुकसान है तो सैलरी आएगा। ऐसी फर्म अपना पार्टनर को कमीशन पे करते हैं तो वो भी डेबिट साइड में आएगा। फर्म प्रॉफिट बांटने से पहले कुछ पैसा बचा के रखना चाहती है तो उसको बोलते हैं ट्रांसपोर्ट टू रिजर्व। याद रहेगा चार चीज़ क्या क्या आएगा, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दे रहे हैं, सैलरी दे रहे हैं, कमीशन दे रहे हैं, ट्रांसपोर्ट टू रिजर्व। लास्ट में जो प्रॉफिट आएगा वो बांट के ले लेंगे। और क्रेडिट साइड में, क्रेडिट साइड में जैसा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल आपसे चार्ज किया गया है, इंटरेस्ट कैपिटल फर्म ने दिया, वैसी फर्म आपसे इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग लेगी तो वो आएगा क्रेडिट साइड में। बात खत्म, इतना ही आता है। लास्ट में अकाउंट टैली करना, जो प्रॉफिट रहेगा बांट के ले लेंगे, याद रहेगा। और एक बात, अगर पार्टनर को पार्टनर ने लोन दिया और लोन पे ब्याज पे करे, वो प्रॉफिट लॉस अप्रोप्रिएशन में नहीं आएगा। सुने, अगर partner interest on partners, interest on partner loan रहेगा तो प्रॉफिट लॉस में लिख देना। लिख देता है साइड में, देखो इंटरेस्ट ऊपर लिखा हूँ, इंटरेस्ट ऑन पार्टनर लोन रहेगा ना पार्टनर लोन वो किधर आएगा सर? वो प्रॉफिट और लॉस में लिखना, अप्रोप्रिएशन में नहीं, नहीं, नहीं लिखना। अप्रोप्रिएशन में ये, ये चार आइटम ही आएगा, interest on capital, salary to partner, commission to partner और ट्रांसपोर्ट टू रिजर्व, और क्रेडिट साइड में इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग। समझा? Yes sir. अब रूल नंबर वन हो गया, रूल नंबर टू हो गया, रूल नंबर थ्री, जो कैपिटल अक्सर पार्टनरशिप में मेंटेन करते हैं, दो तरीके से कैपिटल मेंटेन करते हैं, एक का नाम है फिक्स कैपिटल, दूसरे का नाम है फ्लक्चुएटिंग। फिक्स कैपिटल मेथड में क्या होता है, जहाँ पर कैपिटल आपका फिक्स्ड, एक जो कैपिटल आप शुरू शुरू में लाते हो ना, वो फिक्स्ड कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर करते हैं। ऐसा केस में और एक लेजर बनता है, दो लेजर बनता है, याद रहेगा क्या बोला सर ने, इसका नाम है, अ, फिक्स्ड कैपिटल मेथड। क्या नाम है? फिक्स्ड कैपिटल मेथड। तो फिक्स्ड कैपिटल मेथड में क्या होगा, आपका कैपिटल एकदम फिक्स्ड रहेगा और जो भी पूरा साल भर में ट्रांजैक्शन होता है ना, वो फ्लक्चुएटिंग कैपिटल में लिखा जाएगा, करंट अकाउंट में लिखा जाएगा। तो दो अकाउंट बनता है फिक्स कैपिटल में, दो में दो कैपिटल बनता है, एक पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, सुन रहे हो, पार्टनर दिखाई दे रहा है ना, कैपिटल अकाउंट बनता है और पार्टनर करंट अकाउंट बनता है, पार्टनर करंट अकाउंट। अब ये रहा झलक दिखला जा, पार्टनर्स कैपिटल में देखो लिखा जाएगा, क्रेडिट साइड में दिखाई दे रहा है by balance brought forward opening balance है, कुछ कैपिटल आया रहेगा तो क्रेडिट साइड में आएगा बाय कैश, कुछ विड्रॉ किया रहेगा कैपिटल, कैपिटल बस, मतलब इसमें ओपनिंग कैपिटल ही रहता है, इसीलिए नॉर्मली इसमें कुछ होता नहीं, इसीलिए फिक्स्ड रहता है। जैसा अगर मैं शुरू शुरू में एक लाख रुपया लाया तो यहाँ लिख दूंगा एक लाख रुपया लाया, बात खत्म, ये हमेशा उतना ही दिखाई देगा, ये चेंज नहीं होगा, इसीलिए इसको बोलते हैं फिक्स्ड। सुन रहे बेटा क्या बोलते हैं? फिक्स्ड। हमें सीखना है, जब फिक्स कैपिटल मेथड होता है उसमें करंट अकाउंट भी बनता है, तो नीचे करंट अकाउंट वाला इंपॉर्टेंट दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहले देखो बताते जाता हूँ मैं, वैल्यू से हाईलाइट करते जा रहा हूँ। सबसे पहला ये देखो क्रेडिट साइड, देखो credit side by balance brought forward का मतलब था ओपनिंग बैलेंस, ओपनिंग बैलेंस। जो करंट अकाउंट होता है वो प्लस भी हो सकता है माइनस भी हो सकता है, मतलब अगर क्रेडिट साइड रहेगा तो प्लस है, देखो दिखाई दे रहा है, रेड से दिखा रहा हूँ, क्रेडिट साइड है मतलब प्लस है, प्लस में आप, लेकिन कभी-कभी ना वो डेबिट रहता है तो ये साइड रहेगा टू बैलेंस ब्रॉड फॉरवर्ड मतलब माइनस में रहेगा। अब याद करो, अ, पार्टनर को आपने इंटरेस्ट दिया था प्रॉफिट लॉस अप्रोप्रिएशन में, अरे था ना अभी पढ़ा था ना, इसका डे, इसका इधर इधर इसका डेबिट में, इसका डेबिट में तो करंट अकाउंट का क्रेडिट साइड में आएगा उसका सेकंड इफेक्ट। प्रॉफिट और लॉस अप्रोप्रिएशन का डेबिट में लिखे थे सैलरी, उसका सेकंड इफेक्ट इधर आएगा by salary. Profit loss appropriation का डेबिट में लिखे थे कमीशन, ये देखो उधर कमीशन, तो उसका सेकंड इफेक्ट आएगा कमीशन, समझा। तो अरे जो वहां पर लिखा था ना interest on capital salary commission, उसका सेकंड इफेक्ट यहाँ पर आएगा। ऐसी और ड्राइंग के ऊपर इंटरेस्ट, ड्राइंग के ऊपर इंटरेस्ट यहाँ लिखा था देखो, हाँ, उसका सेकंड इफेक्ट यहाँ आएगा।
और आपने ड्राइंग किया है, खाने के लिए पैसा चाहिए तो ड्राइंग आप इधर लिखो, कैपिटल अकाउंट में नहीं लिखोगे, समझा ना। फिक्स कैपिटल मेथड में ये, ये फिक्स्ड रहेगा, कैपिटल एकदम सेम रहेगा, ये हमेशा सेम रहेगा, सुन रहे हो, ये हमेशा सेम रहेगा, ये चेंज जल्दी नहीं होता है, ये हमेशा सेम रहता है, फिक्स्ड रहता है, इसीलिए इसको बोलते हैं fix capital method. Current account हमेशा चेंज होते रहता है, तो जो भी ट्रांजेक्शन होंगे सब आपको करंट अकाउंट में करना है, याद रहेगा। ओके सर, लास्ट में अकाउंट टैली करना, इसका ये आएगा क्लोजिंग, ये इसका गोल कर रहा हूँ, इसका क्लोजिंग आएगा और इसका क्लोजिंग ये साइड आएगा, ये साइड आएगा मतलब प्लस, कभी कभी ये साइड आएगा मतलब माइनस, दोनों में से एक ही हो सकता है, दोनों नहीं हो सकता है। मैंने बोला आदमी क्या औरत है, बोला दोनों है, ऐसा नहीं होगा, वो एक्सेप्शन केस है। तो सुना, ये कौन सा सीखा मैंने, फिक्स कैपिटल मेथड। दूसरा, दूसरा होता है फ्लक्चुएटिंग कैपिटल, रूल नंबर थ्री में समझा रहा हूँ फ्लक्चुएटिंग कैपिटल। फ्लक्चुएटिंग कैपिटल में क्या होता है, कैपिटल और कैपिटल तो लिखना ही लिखना है, और जितना ही पूरा साल भर में वो नहीं क्या इंटरेस्ट, सैलरी, कमीशन, ड्राइंग पे इंटरेस्ट, वो सब इसी एक ही लेजर में डाल देने का, इसीलिए कैपिटल हमेशा चेंज होते रहते हैं, इसीलिए इसको बोलते हैं फ्लक्चुएटिंग कैपिटल। तो पढ़ो क्या लिखा है, under fluctuating capital only one capital, one account is maintain for each partner, all transaction capital में ही ट्रांसफ़र किया जाएगा, इसीलिए चेंज होते रहते हैं, इसीलिए उसको फ्लक्चुएटिंग बोलते हैं। तो ये रहा फ्लक्चुएटिंग, जैसा लाइट फ्लक्चुएट होते रहता है अपना घर का कभी कभी, तो फ्लक्चुएटिंग। तो ओपनिंग बैलेंस है, सब एक ही में आ गया, opening capital, interest on interest on capital, salary, commission ना क्या सेकेंड इफेक्ट, और ये साइड विड्रॉ ड्राइंग किया रहेगा, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग भी इसी में आ जाएगा। लास्ट में अकाउंट टैली करना, आपको क्लोजिंग बैलेंस मिल जाएगा, क्लोजिंग बैलेंस। अच्छा यहाँ क्या लिखे है सर, शेयर ऑफ प्रॉफिट, अरे वो नहीं क्या प्रॉफिट लॉस अप्रोप्रिएशन में प्रॉफिट होगा ना उसका सेकंड है, वो तो इधर पे भी था ना, है क्या देखो, तो interest on capital, salary, commission और प्रॉफिट का शेयर, ठीक। अरे नहीं दिखता है तुमको, हाईलाइट कर दूं, देखो interest on capital, salary, commission, reserve नहीं, रिजर्व तो सेकंड कहीं और चले जाता है, ये वाला प्रॉफिट ट्रांसफ़र, प्रॉफिट ट्रांसफ़र करेंगे ना लास्ट में, तो ये चार चीज़ का, ये चार जो डेबिट में दिख रहा है उसका सेकंड इफेक्ट कॉमन है, कैपिटल में जाएगा। बोलो रूल नंबर थ्री समझा। रूल नंबर थ्री आपको ये ध्यान देना है कि फिक्स कैपिटल मेथड है कि फ्लक्चुएटिंग कैपिटल मेथड है। ओके, नेक्स्ट रूल नंबर पाँच आ जाओ, मज़ेदार है रूल नंबर पाँच। अभी जो पार्टनर्स होते हैं ना वो ड्राइंग करते हैं, बेटा खाने के लिए पैसा चाहिए ना, क्योंकि ये फॉर्म के ऊपर ही डिपेंड होते हैं, ये लोग फॉर्म के ऊपर डिपेंड होते हैं, तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग चार्ज करेंगे, क्योंकि हर पार्टनर फॉर्म से पैसा विड्रॉ करते जाएगा, तो बाहर वाले से नहीं लेंगे, बैंक से नहीं लेंगे, सब लोग फॉर्म का पैसा खाली खाली करेंगे। तो फॉर्म क्या करती है, जब ज़्यादा भी ड्राइंग करोगे ना आपके ऊपर इंटरेस्ट चार्ज किया जाएगा। अब सुनो, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग दो तरीके से निकाल सकते हो। सुनो, हेलो हेलो, आवाज़ आ रहा है बरोबर? हाँ, तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग दो तरीके से निकाल सकते हैं। ये रूल नंबर पाँचवा सिखाना जा रहा, रूल नंबर चार समझा, तीन नहीं, रूल नंबर चार है।
Rule number four, hmm, rule number four, फिर आएगा लास्ट में रूल नंबर फाइव, इसको फाइव डाल दो। पांच रूल मैं समझाऊंगा इसके अंदर, बाद में अपन स्टडी मैट का प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। सुनो, अब आते हैं rule number, uh, rule number four, interest on drawing. तो सुनो, ड्राइंग के ऊपर ब्याज दो तरीके से निकाल सकते हो, एक शॉर्टकट मेथड, एक प्रोडक्ट मेथड है। शॉर्टकट मेथड क्या बोलता है मालूम है? शॉर्टकट मेथड तब कर सकते हो जब आप फिक्स्ड अमाउंट विड्रॉ करोगे और फिक्स्ड डेट होगा उसका। फिक्स्ड अमाउंट का मतलब मैं हर महीने दो दो हज़ार रुपये विड्रॉ करता हूँ, फिक्स्ड अमाउंट दो हज़ार, दो हज़ार, दो हज़ार, दो हज़ार, दो हज़ार, इसको बोलते हैं फिक्स्ड अमाउंट। और एक शर्त है, फिक्स्ड अमाउंट होना चाहिए, फिक्स्ड डेट होना चाहिए। What is fixed date? हर महीने का एक तारीख को विड्रॉ करते हो, एक तारीख, एक तारीख, एक तारीख, एक तारीख, एक तारीख, या महीने का आखिरी को विड्रॉ करते हो, महीने का बीच में विड्रॉ, उसको बोलते हैं फिक्स्ड डेट। ऐसा नहीं विड्रॉ करने का चार तारीख, पंद्रह तारीख, अट्ठाईस तारीख, बीस तारीख, ऐसा नहीं। तो ये फॉर्मूला तभी यूज़ होगा। सुना, दो शर्त क्या है? फिक्स्ड अमाउंट विड्रॉ, ये शर्त याद रखो बेटा, सुन रहे हो, ये शर्त याद रखो। क्या शर्त मैंने बोला है, देखो हाथ बनाया मैंने, ये शर्त आप याद रखना। फिक्स्ड अमाउंट और फिक्स्ड डेट होगा तो ही फॉर्मूला यूज़ करना। तो फॉर्मूला क्या है सुनो, आपको मंथ का शॉर्टकट दे रहे हैं क्योंकि हर महीने का ब्याज निकालते बैठे हो, एक शॉर्टकट ट्रिक है। अगर, अगर वो जो ड्राइंग आप कर रहे हो बिगिनिंग को कर रहे हो, बिगिनिंग का मतलब होता है एक तारीख को विड्रॉ कर रहे हो, beginning of the month, beginning का मतलब बिगिनिंग ऑफ द मंथ, हमेशा एक तारीख को। तो एक तारीख को विड्रॉ करोगे तो फॉर्मूला रहेगा टोटल पीरियड। साल में कितना महीना होते हैं, बारह महीने होते हैं, तो that is total period. Plus, plus क्यों किया, अगर बिगिनिंग रहेगा ना, बिगिनिंग का मतलब प्लस करने का, बिगिनिंग सुन रहे हो, बिगिनिंग का मतलब प्लस करने का। तो सर वही अगर एंड बोला रहेगा तो एंड का मतलब एंड बोलेगा तो लेस करने का, ठीक है। तो बिगिनिंग बोलेगा तो फॉर्मूला क्या रहेगा, टोटल पीरियड मतलब बारह महीना विड्रॉ किया, प्लस क्यों, बिगिनिंग है। What is time interval, एक ड्राइंग और दूसरा ड्राइंग के बीच में गैप कितना महीने का है। जैसे अभी हर मैं एक तारीख को विड्रॉ कर रहा हूँ, कर रहा हूँ तो गैप एक महीने का है, तो इधर टाइम इंटरवल वन आएगा। सुने, अगर आप क्वार्टरली विड्रॉ करें तो अलग कंडीशन होगा, अभी फिलहाल मंथली समझा रहा हूँ। डिवाइड बाय टू करने का फॉर्मूला है, पूछना नहीं टू कहाँ से है। ऐसे आप एंड को विड्रॉ करोगे तो टोटल पीरियड माइनस एंड कर रहे हो तो minus time interval, time interval मतलब गैप कितना महीने का है, divide by two. Sir example करते हैं, प्रोडक्ट मेथड बाद में समझाता हूँ, पहले शॉर्टकट मेथड समझाने जा रहा हूँ। चलो एग्जाम्पल नंबर वन आ जाओ, समझाते जाता हूँ क्योंकि ऑलरेडी मैंने करा दिया है। Calculate interest on drawing of Ram ten percent per annum for the year ended on thirty first December दो हज़ार बीस। If you withdraw two thousand per month at the, देखो वर्ड मिल रहा है बेटा, कब विड्रॉ कर, at the beginning, beginning of each month, हर महीने का स्टार्टिंग एक तारीख को दो हज़ार पे विड्रॉ करते हैं। तो सुनो उसका शॉर्टकट मंथ कैसे निकालने का, ट्वेल्व किधर से आया, क्योंकि हर महीने विड्रॉ करोगे तो साल में होते हैं बारह महीने, इसीलिए बारह, बिगिनिंग बोला इसीलिए प्लस, और ईच बोला, ईच हर महीने आप विड्रॉ करते हो तो एक महीने के बाद अगला ड्राइंग अगला महीने एक तारीख को करोगे, मतलब एक ड्राइंग और दूसरे ड्राइंग के बीच में एक महीने का गैप है, इसीलिए वन लिखा। डिवाइड बाय टू फॉर्मूला है, तो ट्वेल्व प्लस वन थर्टीन होता है, और थर्टीन डिवाइड बाय टू करो, आंसर आता है बेटा सिक्स पॉइंट फाइव मंथ। इसका मतलब आप ना शॉर्टकट आप सिक्स पॉइंट फाइव मंथ का ब्याज निकाल देना। तो सुनो, हर महीने दो हज़ार रुपये विड्रॉ करोगे तो साल में होते हैं बारह, तो ट्वेल्व टू या ट्वेंटी फोर, इसीलिए चौबीस हज़ार। इसका मतलब चौबीस हज़ार आपने विड्रॉ किया रहेगा धीरे धीरे मेरी ज़िंदगी में आना, ना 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 ना, दो हज़ार रुपये हर महीने विड्रॉ किया रहेगा तो दो हज़ार इंटू बारह तो चौबीस हज़ार हो गया। चौबीस हज़ार के ऊपर दस टका ब्याज चार्ज करेंगे। फिर बेटा एक, एक देखो ना, चौबीस हज़ार के ऊपर आप दो दो हज़ार रुपये पहले बारह महीने का ब्याज लगाओगे, फिर ग्यारह महीने का दस, नौ, आठ, सात, छः, पाँच, चार, तीन, ऐसा टाइम पास करने से अच्छा है शॉर्टकट ट्रिक है, इसीलिए शॉर्टकट ट्रिक है। डायरेक्ट चौबीस हज़ार के ऊपर दस टका सिक्स पॉइंट फाइव मंथ का ब्याज निकाल दो, तो चौबीस हज़ार के ऊपर दस percent into six point five divide by twelve, answer आता है तेरह सौ रुपये। बोलो समझा बेटा, समझा तेरह सौ रुपये ब्याज कैसे निकाला? ये शॉर्टकट ट्रिक है, फिर से बताता हूँ, नहीं तो अक्सर बच्चे पूछते हैं मुझे को सर से पूछने का है सिक्स पॉइंट फाइव किधर से आया, तो सिक्स पॉइंट फाइव का ट्रिक समझा, twelve plus one divide by two. चलो सेकेंड एग्जाम्पल करते हैं, देखो समझा कि नहीं। Hello, second example, calculate interest on drawing of Ram ten percent per annum for the year end, year ended thirty first December दो हज़ार बीस। If you withdraw two thousand per month at the end बोला, देख रहे हो एंड में विड्रॉ किया, एंड एंड में क्या करेंगे, twelve minus one divide by two, answer five point five month. हर महीने दो हज़ार रुपये विड्रॉ करो तो दो हज़ार इंटू ट्वेल्व, चौबीस हज़ार के ऊपर दस percent five point five divide by twelve, answer है ग्यारह सौ। बोलो समझा? आराम से वीडियो फिर सुनना और एग्जाम्पल करते हैं, आपको मजा आना चाहिए। Calculate interest on drawing around ten percent per for the year ended thirty first December दो हज़ार बीस, withdraw two thousand per at the middle, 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 middle का मतलब हर महीने का पंद्रह तारीख को विड्रॉ करता हूँ, पंद्रह तारीख, पंद्रह तारीख, पंद्रह सोलह, पंद्रह सोलह, वही मिडिल, मिडिल। तो ऐसा केस में ना प्लस करने का ना माइनस करने का, ओनली ट्वेल्व डिवाइड बाय टू करना। आंसर आता है सिक्स मंथ। तो चौबीस हज़ार विड्रॉ किया ना बेटा, दो हज़ार हर महीने का, तो बारह महीने का चौबीस हज़ार, twelve thousand in two thousand into twelve है ना, टू थाउजेंड इंटू ट्वेल्व, चौबीस हज़ार रुपये विड्रॉ किया आपने। अरे सुन रही हूँ ठकुराइन, चौबीस हज़ार रुपये विड्रॉ किया आपने, तो चौबीस हज़ार के ऊपर दस परसेंट सिक्स मंथ का आंसर बारह सौ रुपया। तो याद रहेगा, बिगनिंग बोला तो प्लस वन प्लस करना है, एंड ऑफ द मंथ बोला तो माइनस करना है, और कुछ मिडिल बोलेगा तो ना प्लस करना ना माइनस करना है, ओनली ट्वेल्व डिवाइड बाई टू करना है। अब आ जाओ नेक्स्ट एग्जाम्पल नंबर फोर आते हैं। अब थोड़ा अलग पढ़ाओ ना सर, पढ़ा रहे हैं। साल में कितने क्वार्टर होते हैं? चार क्वार्टर। वो क्वार्टर नहीं पीने वाला, साल में होते हैं चार क्वार्टर।
तो कुछ लोग हैं ना क्वार्टरली विड्रॉ करते हैं, हम्म, तो calculate interest on drawing of Ram 10% per annum for the year ended if you withdraw 6000 at the beginning. देखो वर्ड पकड़ में आ रहा है, बिगिनिंग बोला है और क्वार्टर भी बोला है। तो सुनो, साल में होते हैं 12 महीने, तो 12 बिगिनिंग बोला इसीलिए प्लस किया। और, अ, एक क्वार्टर में 3 महीना होते हैं, एक क्वार्टर में 3 महीना होते हैं, जैसा जैन फेब मार्च एक क्वार्टर है, लिख दो साइड में, जैन फेब मार्च एक क्वार्टर, अप्रैल मई जून एक क्वार्टर, जुलाई अगस्त सितंबर थर्ड क्वार्टर, अक्टूबर नवंबर दिसंबर फोर्थ क्वार्टर, क्वार्टर। तो टोटल 4 क्वार्टर है। एक क्वार्टर और दूसरा क्वार्टर अगर आप महीने का स्टा-, क्वार्टर का स्टार्टिंग को विड्रॉ करोगे तो अगले बार अप्रैल में विड्रॉ करो तो एक क्वार्टर का और दूसरा क्वार्टर के बीच में गैप 3 महीने का है, इसीलिए 3, समझो 3 किधर से आया? तेरे मेरे बीच में कितना है ये डिफरेंस अनजाना, 3 डिवाइड बाय 2 आंसर 7.5 मंथ। तो 24,000 के ऊपर 10% 7.5 डिवाइड बाय 12 आंसर 1500 रुपये। शॉर्टकट ब्याज आते हैं। सर अगर क्वार्टर का एंड को ही किया तो आ जाओ, वो भी आपका इच्छा पूरा कर देते हैं, इच्छाधारी नागिन कहीं की। Calculate interest on drawing Ram 10% per annum for the year ended if you withdraw 6000 at the end बोला, देख रहे हो बेटा एंड बोला है, क्या बोला है? एंड ऑफ ईच क्वार्टर। तो आ जाओ, एंड बोलेगा तो माइनस करना है, तो 12 माइनस 3 डिवाइड बाय 2 आंसर 4.5 मंथ। तो 24,000 के ऊपर 10% 4.5 आंसर 900 रुपया। सर अगर, अ, कुछ भी नहीं बोले तो, तो आ जाओ, calculate interest on drawing around 10% for the year ended if you withdraw 6000 per quarter. ना बिगिनिंग बोला ना एंड बोला, तो ओनली 12 डिवाइड बाय 2 करने का आंसर 6 मंथ, आंसर आएगा 1200 रुपया। मजा आ रहा है? Yes sir. अब एक दूसरा है, देखो इसी के अंदर एक और एक समझाता है, शॉर्टकट वाला समझा। शॉर्टकट वाला तब अप्लाई होगा जब आप क्या करेंगे, शॉर्टकट वाला तब अप्लाई होगा जब आप फिक्स्ड अमाउंट विड्रॉ करेंगे फिक्स्ड डेट को। अब आते हैं प्रोडक्ट मेथड कब करेंगे, जब फिक्स्ड अमाउंट नहीं रहेगा या फिक्स्ड डेट नहीं रहेगा तो दूसरा तरीका है। आज जाओ प्रोडक्ट मेथड समझाने जा रहा हूँ अभी आपको। प्रोडक्ट मेथड दिखाई दे रहा है, हाँ। Calculate interest on drawing of Ram 10% per annum for the year end 31 December 2020 if you withdraw the following. देखो एक बार ड्राइंग किया 31 जैन को, एक बार 31 मार्च को, एक बार 1 जुलाई को, 30 से, देखो तालमेल नहीं है, गैप अलग अलग है, दूसरा अमाउंट भी अलग अलग है, तो शॉर्टकट अप्लाई नहीं होगा। अब आपको नॉर्मल इंटरेस्ट निकालना पड़ेगा कैलकुलेशन। सुनो, आप जब रोड पे चलते हो, घर जाते हो, किधर जाते हो, तो अब आगे की तरफ चलते हो ना, उल्टा तो नहीं चलते हो ना, आगे की तरफ चलते हो, वैसे आप आगे की तरफ चलने का। ईयर एंडिंग दिसंबर है। देखो अगर मैंने फॉर्म से पैसा लिया 31 जैन को, तो 31 जैन से महीना नहीं हुआ, महीना होना चाहिए, तो ये इसका काउंटिंग फैब से करेंगे।
फेब, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ग्यारह महीना इसको यूज़ किया मैंने इस फंड को। तो थर्टी फर्स्ट जैन को जो विड्रॉ किया छः हज़ार, उसके ऊपर टेन परसेंट ग्यारह महीने यूज़ किया मैंने, तो उस पर ग्यारह महीने का ब्याज लगेगा पाँच सौ पचास। थर्टी फर्स्ट मार्च को जो विड्रॉ किया चार हज़ार, मार्च से महीना नहीं होता है, आगे की तरफ गिनो, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, नौ महीने यूज़ किया, इसीलिए नाइन बाई ट्वेल्व तीन सौ रुपये ब्याज उस पर दूंगा। जो फर्स्ट जुलाई, हाँ जुलाई से महीना होगा, एक तारीख से महीना होगा ना पूरा, तो एक तारीख से आप विड्रॉ किए तो जुलाई काउंट करेंगे, तो जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, छः महीने का ब्याज लगेगा चार सौ रुपया। तीस सितंबर से महीना नहीं होगा, अक्टूबर से महीना काउंट किया जाएगा, तो तीन महीने का ब्याज दिया जाएगा। और इन फर्स्ट नवंबर को नवंबर काउंट किया जाएगा तो दो महीने का ब्याज लगेगा, तो टोटल ब्याज आएगा one four zero eight point three three. बोलो समझा? इसका एक और एक शॉर्टकट तरीका है, बताऊं क्या? इसका एक और एक शॉर्टकट तरीका है, इधर टेबल के थ्रू समझाता हूँ। हम्म? और देखो एक शॉर्टकट ऐसा है, या तो अलग-अलग ब्याज निकालो या एक ही बार जंबो निकालो। आप जंबो कैसे निकालेंगे देखो यहाँ दिखाता हूँ। और एक दूसरा एक तरीका है, आपने जो भी ड्राइंग किया है, हम्म, six thousand, four thousand, eight thousand, three thousand और फाइव थाउजेंड, पहले ये लिख लो। फिर उसका ना जो भी आपने ड्राइंग किया है और उसका मंथ, ये कितना मंथ आपने ऑलरेडी कैलकुलेट किया था ना, ये ग्यारह मंथ, मंथ, मंथ। फिर इसको प्रोडक्ट करेंगे हम लोग, सुने, प्रोडक्ट करेंगे तो इसको ग्यारह महीने यूज़ किया, ये नौ महीने यूज़ किया, ये छः महीना, ये तीन महीना और ये दो महीना। अब इसको इंटू करना पड़ेगा आपको, तो सिक्स थाउजेंड इंटू इलेवन करोगे तो आंसर आएगा sixty six thousand. Four thousand into nine answer आएगा thirty six thousand. Eight thousand into six answer forty eight thousand. Three thousand into three answer nine thousand और फाइव थाउजेंड इंटू टू टेन थाउजेंड। अब क्या करो, ये स्टेज पे इन सबको प्लस कर लो, तो sixty six thousand plus thirty six thousand plus forty eight thousand plus nine thousand plus ten thousand, answer आता है वन लाख सिक्सटी नाइन थाउजेंड। बेटा सुने, मैं बीच में नहीं आ रहा हूँ ना, आ रहे थोड़ा सा। वन लाख सिक्सटी नाइन थाउजेंड अभी दो आंसर। अब क्या करना है, वन लाख सिक्सटी नाइन थाउजेंड के ऊपर कितना परसेंट ब्याज था, दस परसेंट था, into one divide by twelve कर देना, बात खत्म, डायरेक्ट आंसर आएगा। वन लाख सिक्सटी नाइन थाउजेंड के ऊपर ten percent into one divide by twelve, answer आया ना बेटा वन, इसका आंसर आएगा one four zero eight point three three. अरे मैच हुआ ना बेटा इसके साथ, नहीं मैच हुआ?
ऊपर करूँ, देखो दिखाई दे रहा है, अभी दिखाई दे रहा है, हाँ। तो सर, अ, ये शॉर्टकट कैसे, आप दोनों तर, दोनों में से कोई भी एक करो, एक ही बात है, प्रोडक्ट मेथड है। यहाँ क्या किया मालूम है, one lakh sixty nine thousand into ten percent किया। वन बाई ट्वेल्व का मतलब क्या होता है, क्या होता है मालूम है, इधर आपने क्या किया था eleven by twelve, nine by twelve, six by twelve, तो हमने इलेवन को पहले इंटू कर दिया, नाइन को पहले इंटू कर दिया, तो ट्वेल्व से डिवाइड नहीं किया एक भी केस में, ट्वेल्व को डिवाइड लास्ट में किया, वन कुछ नहीं है, न्यूमरेटर खाली, इसीलिए वन लिखा है, समझा, वन कुछ भी नहीं है, न्यूमरेटर खाली था ना इसीलिए वन लिखा है। तो जो ट्वेल्व से हमने डिवाइड नहीं किया ना एक में भी केस, वो अलग से कॉमन डिवाइड किया, इसीलिए आंसर मैच होगा। बोलो समझा? यस सर। आ जाओ रूल नंबर पाँच, इंटरेस्ट एंड कैपिटल। जैसा आपने ड्राइंग के ऊपर इंटरेस्ट निकाला वैसे कैपिटल पे भी इंटरेस्ट निकालेंगे। तो सुनो एग्जाम्पल पढ़ लेते हैं। X and Y start business on first April with the capital पाँच लाख और तीस तीन लाख। फर्स्ट मई दो हज़ार सत्रह को एक्स इंट्रोड्यूस, पैसा लाए बिजनेस में, पैसा लाए, कितना लाए, एक लाख। वाई ने विड्रॉ किया, एक्स ने लाया, वाई विड्रॉ किया, और फर्स्ट अक्टूबर को एक्स विड्रॉ कर रहा है और, और क्या वाई लेके आ रहा है। देख रहे हो उल्टा पुल्टा हो रहा है, दिमाग खराब। इंटरेस्ट एंड कैपिटल हम देंगे सिक्स परसेंट, तो ध्यान देना कैसे निकालना, बहुत ईजी है। देखो एक्स और वाई का पहला बताओ, जो ओपनिंग कैपिटल है पाँच लाख और तीन लाख है, ये पूरा साल भर यूज़ किया हमने, हाँ। तो interest and capital opening X का पाँच लाख था देखो ऊपर, हाँ, उसके ऊपर six percent twelve by twelve, answer था तीस हज़ार। वाई का तीन लाख था, हाँ, six percent twelve by twelve, क्योंकि पूरा बारह महीने यूज़ किया उस फंड को। अब आ जाओ एडिशनल कैपिटल कौन कौन लाया, एडिशनल वालों को मैं वेलो से हाईलाइट करता हूँ, चलेगा। एडिशनल देखो एडिशनल कैपिटल कौन लाया, एक्स इंट्रोड्यूस एडिशनल कैपिटल एक लाख रुपया लाया, और Y introduce additional capital, Y ने लाया ढाई लाख रुपया, लेकिन तारीख अलग अलग है। एक्स ने एडिशनल कैपिटल लाया फर्स्ट मई को, तो देखो एडिशनल कैपिटल एक लाख नीचे दिख रहा है तुमको, एक लाख सिक्स परसेंट मई को लाया ना बेटा, आगे की तरफ गिनो, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, छः सात आठ, नहीं नहीं ईयर एंडिंग मार्च है, सॉरी कंट्रोल, वापस गिनते हैं, मई मार्च है, thirty first March year ending, फिर से गिनते हैं, तो मई को लाए, मई अप्रैल के मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जैन, फेब, मार्च, ग्यारह महीना, इसके ऊपर ग्यारह महीने का ब्याज आपको एक्स्ट्रा मिलेगा फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड। और ये वाई ने जो पैसा लाया ना वो फर्स्ट अक्टूबर को लाया था, अक्टूबर से गिन लो छः महीना होते हैं, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जैन, फेब, मार्च, तो into six by twelve add करने का, क्योंकि ब्याज पे और ब्याज मिल रहा है, तुमने कैपिटल पे और कैपिटल लाया। अब सुनो, अब जो तुम विड्रॉ करोगे ना वो माइनस करने का, क्योंकि आप विड्रॉ कर रहे हो, लेकिन गिनने का आगे की तरफ, जैसे कि एक्स ने विड्रॉ किया पचास हज़ार रुपया, फर्स्ट मई को विड्रॉ किया था, आ, नहीं एक्स ने विड्रॉ, एक्स ने कितना विड्रॉ किया, बी दो लाख रुपया, सॉरी ब्लू से हाईलाइट किया है। एक्स ने विड्रॉ किया दो लाख, लेकिन अक्टूबर को विड्रॉ किया, तो आए जाओ देखो दो लाख रुपए के ऊपर सिक्स परसेंट अक्टूबर से किया तो छः महीना आता है, तो छः हज़ार माइनस करने का, वो ब्याज में से माइनस करने का, क्योंकि विड्रॉ किए हो, बस गिनने का आगे की तरफ, याद रखना गिनना आगे की तरफ। और इसने पचास हज़ार रुपया विड्रॉ किया था फर्स्ट मई को, तो फर्स्ट मई को ग्यारह महीना, तो ये माइनस करने का, ये ऐड करो लेस करो, आंसर आएगा एक्स को ब्याज दिया जाएगा ट्वेंटी नाइन फाइव हंड्रेड और वाई को ब्याज दिया जाएगा ट्वेंटी टू सेवन फिफ्टी। बोलो समझा बेटा, समझ में आया? एक स्टडी मैट का क्वेश्चन है, ये देखो, ये आप खुद कर सकते हो। शिल्पा और संजू, शिल्पा और संजू और पार्टनर है, दोनों कैपिटल दिया हुआ है, यह कर सकते हो, जैसा मैंने किया वैसी करना है। और जैन को शिल्पा ने एडिशनल पैसा लाया तीस हज़ार जुलाई को मिला, हाईलाइट कर दूं कब लाई, तीस हज़ार एडिशनल कैपिटल कब लाए, जुलाई को, and another twenty thousand in October को, दो बार पैसा लाए। मैं तो इससे हार्ड किया हूँ, एकदम ईजी वाला है। जब आप एडिशनल कैपिटल है तो वहाँ से आगे की तरफ गिनना। आ जाओ कैपिटल पे, तो पहला जो एक लाख है, एक लाख वो ऊपर वाला एक लाख संजू का, पहले शिल्पा गिन लेते, एक लाख रुपया वो तो पूरा बारह महीने यूज़ हुआ, तो एक लाख के ऊपर दिखाई दे रहा है बेटा, एक लाख के ऊपर नाइन परसेंट बारह बाई बारह, आंसर नौ हज़ार। ऐसी जो तीस हज़ार रुपये आपने लाया जुलाई को, ईयर एंडिंग क्या है बेटा इनका, ईयर एंडिंग है, इनका क्वेश्चन किधर है, इनका ईयर एंडिंग कैपिटल जैन दिसंबर है, ईयर एंडिंग हाँ दिसंबर है, क्योंकि बाईस लिखा है ना, दिसंबर है, ठीक है। तो ये जुलाई से गिनो, जुलाई अगस्त जुलाई ना, हाँ तो छः महीना होगा, जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर, थर्टी फर्स्ट दिसंबर है इनका ईयर एंडिंग। तो छः महीने का ब्याज आंसर वन थ्री फाइव जीरो मिलेगा। और जो बीस हज़ार रुपये लाए अक्टूबर को लाए हो, अक्टूबर को लाए हो, तो अक्टूबर को लाए हो मतलब थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को लाए हो, महीना नहीं हुआ, नवंबर से गिनने का, नवंबर दिसंबर, तो दो महीने का ब्याज आएगा तीन सौ, तो प्लस कर लो दस हज़ार छः सौ पचास। इसका एक शॉर्टकट है, आपको एक लाख बारह, एक लाख को बारह से इंटू करो, तीस हज़ार को छः से इंटू करो, दो से बाद में fourteen lakh twenty thousand into nine percent into one by twelve, answer दस हज़ार, वही आंसर आएगा, दोनों आंसर मैच होगा, आपको जो अच्छा लगता है वो करो। और संजू का सीधा कैसे निकालोगे, एक लाख साठ हज़ार के ऊपर नौ percent into twelve by twelve. बोलो समझा? एज्यूम करता हूँ पाँच का आंसर समझ में आज जो मैंने पढ़ाया है। ओके, वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना, ठीक है। Thanks for watching the video, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।